ये साढ़े तीन तीन फीट पे एक एक पाइप दी गई है, 20 किलो वजन है, दो बाई दो साइज है ऊपर वाली पाइप का। ये ढाई फीट नीचे तक लाके फास्टनर मारे गए हैं ताकि इधर से भी शेड जंप ना ले। ढलान देख सकते हैं, आगे की साइड अप है, पीछे की साइड डाउन है। टोटल प्राइस इस शेड का एट्टी थ्री थाउजेंड, तिरासी हजार रुपये। साइज दोस्तों, यदि आप भी इस तरह का प्रोफाइल शीट का, मेटल शीट का अपने घर के लिए या अपनी शॉप के लिए कोई शेड बनाना चाहते हैं, कार पार्किंग के लिए शेड बनाना चाहते हैं मेटल शीट का, प्रोफाइल शीट का, तो यह वीडियो आपको कंप्लीट देखना चाहिए। इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल से बताऊंगा कितने रुपए का शीट लगी, कितने रुपए का लोहा लगता है इसको बनाने में, कितनी लेबर लेते हैं हम कारीगर लोग, क्या-क्या सामान लगता है इसको बनाने में। तो टोटल डिटेल से बात करने वाला हूं दोस्तों आज के इस वीडियो में। कंप्लीट शेड कितने रुपए स्क्वायर फीट बनता है, तो शुरू करते हैं दोस्तों। मेरा नाम है मोली सिंह, आप देख रहे हैं SS fibre glass and fabrication works. सबसे पहले दोस्तों मैं आपको कुछ सावधानियां बता देता हूं जो आपको शेड बनाते समय रखनी है। ढलान देख सकते हैं, आगे की साइड अप है, पीछे की साइड डाउन है। 18 फीट लेंथ है, 18 फीट के अंदर 15 इंच की ढलान दे रखी है। आप देख सकते हैं ढलान खूब है, जैसे ही बारिश का पानी आएगा पानी पीछे चला जाएगा। इसमें भी बहुत कलाकारी है, अगर पानी आगे की तरफ डालते तो सारा यहाँ पे फर्श पूरा पानी पानी हो जाता। अभी क्या है, पानी गली में जा रहा है। ऐसा आप तभी कर सकते हैं जब पीछे की साइड में गली हो। अगर पीछे की साइड में किसी पड़ोसी का घर होगा तो अब ऐसा नहीं कर सकते, तब फिर पानी आपको आगे ही डालना पड़ेगा, या तो फिर पीछे जहाँ पे आप पानी फेंक रहे हैं वहाँ पे आपको पाइप का पन्नाला बना के लगाना पड़ेगा। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे है बोल्ट डाल रखे हैं 15 इंची लंबे, ज़मीन के अंदर फाउंडेशन बना के और ऊपर से ये 10 एम एम की प्लेट लगा के 15 एम एम के बोल्ट लगा रखे हैं और यहाँ पे टाइट कर दिया है। ये 3 इंची स्क्वायर पाइप है, जो पोल खड़े किए हैं, 3 पोल लगे हैं 3 इंची स्क्वायर पाइप के। इस पाइप का वजन 28 किलो है। ये जो कैंची आ रही है आप देख रहे हैं, आगे की साइड अप, पीछे की साइड डाउन, और यहाँ पे पिलर बना हुआ है ईंटों का सीमेंट के साथ। इस पिलर के अंदर कोई सरिया नहीं है, तो यहाँ पे इसकी मजबूती के लिए हमने ये एंगल लगाई है, 5 सूत मतलब कि 15 एम एम के बोल्ट लगाए हैं दीवार की उस साइड से। फोटो में आप देख पा रहे हैं बोल्ट टाइट किए गए हैं दीवार के अंदर। इसका फ़ायदा ये है, बाई चांस आंधी आती है तो यहाँ पे अगर लगाते तो ये हिल भी सकता था, लेकिन ये जो ईंटों के अंदर नीचे तक एंगल लगा के बोल्ट मार दिए हैं, ये अब हिलने वाला नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक एंगल, दो एंगल, तीन एंगल और वो लास्ट में 4 एंगल लगाए गए और आगे की साइड में 3 पोल दिए हैं। और इसके बाद आप सेंटर में देखेंगे सब जगह पे सरिये की कुंडियां बना के लगाई गई हैं ताकि कभी पंखा लगाना पड़े, पर्दा लगाना पड़े, तो लगाया जा सकता है। ऑप्शन दे दिया है, लगाओ ना लगाओ वो आपकी मर्जी है, ठीक है। यह सब छोटी छोटी सावधानियां, छोटी छोटी जानकारी मैंने आपको देनी थी। इसके बाद एक और जानकारी देता हूँ। ये जो आगे की साइड में आप राउंड देख पा रहे हैं, राउंड के ऊपर जहाँ पे भी शीट को शीट टच करती है वहाँ पे आपको स्क्रू मारना है, एक इंची स्क्रू लगेगा इसके ऊपर। ऊपर से जो लगेंगे वो दो इंची स्क्रू है और हर एक टॉप के ऊपर स्क्रू लगेगा। जहाँ पे शीट प्लेन है वहाँ पे स्क्रू नहीं लगाना आपको, इस चीज़ का खास ध्यान रखें। साइड में फोटो दे रहा हूँ, इस पे आप देख लेना। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जितने भी परनल आ रहे हैं सबको पत्ती लगा के ढाई फीट नीचे तक लाके फास्टनर मारे गए हैं ताकि इधर से भी शेड जंप ना ले। तो अभी मैंने छोटी मोटी सारी जानकारी आपको इस शेड के बारे में बता दी है। अब बात करेंगे प्राइस की। दोस्तों आगे की साइड में तीन पोल दिए गए हैं, ऐसे ही पीछे तीन पिलर हैं। आगे चार पोल भी दिए जा सकते थे लेकिन उस साइड में दीवार आ गई, इसलिए पोल देने की जरूरत नहीं पड़ी। ये जो आप देख देख रहे हैं, ये जो पीछे लंबी पाइप जा रही है इसको कैंची बोलते हैं हम। कैंची दी गई है तेरह तेरह फीट पे, एक दो तीन और चार, तेरह तेरह फीट पे कैंची दी है और साढ़े तीन फीट पे परनल दिए गए हैं। ये जो ऊपर से आप देख पा रहे हैं राफ्टर, ये साढ़े तीन तीन फीट पे एक एक पाइप दी गई है। बीस किलो वजन है, दो बाई दो साइज है ऊपर वाली पाइप का। ये जो कैंची वाला जो पाइप आप देख पा रहे हैं ये डेढ़ तीन का है, इसका भी वजन बीस किलो होता है। दोस्तों अब बात करेंगे माल मटेरियल, लोहा शीट कितनी कितनी लगी है, कौन सा मटेरियल क्या रेट आता है। तो शुरू करते हैं। लोहा इसमें साढ़े चार सौ किलो लगा है, जो कि सत्तर रुपए किलो के हिसाब से इकतीस हजार पाँच सौ रुपये का। दिसंबर का महीना दो हज़ार बाईस की बात कर रहा हूं, ऐलनाबाद जिला सिरसा हरियाणा की बात कर रहा हूं, आपके शहर में रेट अलग हो सकते हैं। चद्दर जो है सत्ताईस सौ पचास रुपये की एक शीट आती है दोस्तों, अठारह फीट लंबी, जिसके अंदर पंद्रह इंच की गुलाई दी गई है। जो ये मेटल शीट आप देख पा रहे हैं इसमें पंद्रह इंच की फ्रंट की साइड में गुलाई है, टोटल मिला के अठारह फीट लंबी है गुलाई समेत। ये गुलाई जो है इसको साथ में ऐड करके अठारह फीट लंबाई है, सत्ताईस सौ पचास रुपये की एक शीट है, एक सौ चालीस रुपये रनिंग फिट शीट का रेट हो गया दोस्तों। तो टोटल शीट लगी है इसमें बारह, चालीस फीट शेड बनाने में बारह शीटें लगी है और तैंतीस हजार रुपये की बारह शीटें हैं। दो लीटर पेंट लगा है और साथ में एक लीटर तारपिन और दो ब्रश इसको पेंट करने के लिए, जो कि हजार रुपए का दो लीटर पेंट। इसके बाद है दोस्तों स्क्रू, ऊपर से जो स्क्रू लगे हैं दो इंची स्क्रू लगे हैं, दो सौ स्क्रू लगे हैं ऊपर से, जो शीट के ऊपर लगते हैं, दो सौ स्क्रू हजार रुपए के। फ्रंट की साइड में बारह स्क्रू एक इंची लगे हैं जो कि चौबीस रुपए के, ट्वेंटी फोर रुपीज। नट जो लगे हैं यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये वाले पंद्रह इंची नट है, पीछे वाले जो जो एंगल में लगा रखे हैं ये जो एंगल में लगा रखे हैं ये 10 इंची के है ताकि दीवार से बाहर ना निकले, ये 10 इंची के दो। और उस साइड में जो सामने दीवार पे जो पत्तियां आप देख पा रहे हो, यहाँ पे फास्टनर लगे हैं 4 इंची, 3 सूत मोटे। तो कुल मिला के जो नट और फास्टनर है ये सारे 1200 रुपये के। उसके बाद है दोस्तों लेबर। हम कारीगर लोग इसको बनाने की 20 रुपये स्क्वायर फीट लेबर लेते हैं। ये टोटल साइज हुआ अठारह, टोटल साइज हुआ चालीस बाई अठारह, सात सौ बीस स्क्वायर फीट इंटू बीस रुपये स्क्वायर फीट, चौदह हज़ार चार सौ रुपये इसको बनाने की लेबर है हमारी। थोड़ा बहुत शहर गांव के हिसाब से लेबर रेट कम ज़्यादा भी हो सकता है। यदि आप गांव में रहते हैं तो हो सकता है लेबर कम हो जाए। यदि आप मेट्रो सिटी में रहते हैं, अहमदाबाद, दिल्ली, कलकत्ता, तो वहाँ पे रेट ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो लेबर हमारी 14,400। उसके बाद है दोस्तों किराया, हज़ार रुपये माल मटेरियल को लाने का गाड़ी भाड़ा। तो टोटल दोस्तों 83,000 रुपीज़ टोटल कॉस्ट है इस शेड की। टोटल प्राइस इस शेड का 83,000, तिरासी हज़ार रुपये। साइज चालीस बाई अठारह, लेबर, पेंट, लोहा, शीट सब कुछ इसके अंदर इंक्लूड है, किराया भाड़ा सब कुछ इंक्लूड है। आशा करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। सिंधु पिछों जगह खाली है ना,
चल जा चल जा पीछे जान। बस।
बाहर निकलना है पूरा। ए।